हेलो प्यारे बच्चों, ये है आपकी विज्ञान की कार्यपत्रक संख्या 10 जो आपको 4 नवंबर 2020 को करनी है। बेटा सभी बच्चे अपना नाम, अपने कक्षा अध्यापक का नाम, अपना रोल नंबर और स्टूडेंट आईडी ज़रूर लिखिए। उसके बाद बेटा विषय ज़रूर लिखिए कि वर्कशीट किस विषय पर आधारित है। तो आज हम पढ़ेंगे प्रकाश संश्लेषण के बारे में। तो देखिए स्वपोषण स्व जैसा कि आप जानते हैं स्वयं स्वयं के लिए आया है सब। तो स्व पोषण यानी कि अपना पोषण अपना पोषण कैसे? पोषण की विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार करता है। जब जीव अपना भोजन स्वयं तैयार करता है तो उसको बोलते हैं स्वपोषण। तो उदाहरण के लिए हरे जो पौधे हैं बेटा, वो अपना खाना खुद बनाते हैं सूरज की धूप और कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, इनकी मदद से और सूरज की धूप की उपस्थिति में क्लोरो, क्लोरोफिल की मदद से वो अपना खाना बना पाते हैं। परंतु वे ऐसा किस तरह करते हैं, आज हम यही पढ़ेंगे और इस किस विधि द्वारा करते हैं। तो देखिए, पत्तियाँ पादप की खाद्य फैक्ट्रियाँ होती हैं, यानी कि पत्तियाँ जो हैं, जो पौधे में पत्तियाँ हैं वो क्या है, किचन है, खाद्य फैक्ट्री है वो, वहाँ खाने का सामान बनता है, वहाँ फैक्ट्री है जो वहाँ कहते हैं ना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, तो पत्तियों में ही बनता है जो भोजन बनता है पूरे पौधे के लिए। तो अगर आपसे पूछा जाए पत्तियाँ पादप की खाद्य डैश होती हैं तो फैक्ट्रियाँ होती हैं। पादपों में खाद्य का निर्माण पत्तियों में होता है। तो खाने का निर्माण कहाँ पर हो रहा है, फूड बनता है पत्तियों में। तो पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है, पत्तियों का जो हरा रंग है बेटा वो हरा हरा वर्णक है जो जिसको कहते हैं क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल की उपस्थिति में सूर्य के प्रकाश के सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा संग्रहण करने में पत्तियाँ सहायता करती हैं। तो क्लोरोफिल होता है तो सूर्य का प्रकाश जो होता है पत्तियाँ उसे ग्रहण कर लेती हैं और उसे स्टोर कर लेती हैं, अपने पास रख लेती हैं। और वह प्रक्रिया जिसके द्वारा, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पादप क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हमेशा सनलाइट, जब जब सन है यानी कि जब सूर्य का प्रकाश है, दिन का समय है, तब पत्तियाँ कार्बन डाइऑक्साइड और जल का प्रयोग करके अपना भोजन तैयार करती हैं। तो अब देखिए, हवा में कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों की सतह, अब कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, पानी चाहिए, तो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से आता है? हवा में, हवा से कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है। पत्तियों की सतह पर होते छोटे छोटे छेद, छोटे छोटे छिद्र होते हैं जो हवा अंदर ले जाने में मदद करते हैं। तो पत्ती के अंदर जो हवा जिन छिद्रों से जाती है उसे कहते हैं स्टोमेटा या रंध्र। रर्ध बेटा क्या है? रर्ध जो है वो स्टोमेटा को कहा जा रहा है। स्टोमेटा आप ज़्यादातर सुनते हैं और हिंदी का जो उसका एल्फ, जो उसका वर्ड है जिसे हिंदी में उसे, यानी कि आपके जो हिंदी की वोकैबुलरी में अगर आप देखेंगे तो वो है रंध्र। आप देखिए यहाँ पर देखिए प्रकाश संश्लेषण की जो विधि है उसका ही आपको चित्र बना, चित्र द्वारा उसका वर्णन करके दिखाया गया है। ये चित्र भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर बनाना है। देखिए ये सौर ऊर्जा है, पत्तियों को मिली, कार्बन डाइऑक्साइड मिली हवा से जो छिद्रों के माध्यम से, रंध्र के माध्यम से पत्ती के अंदर गया। तो यहाँ पर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जा रही है और ऑक्सीजन बाहर आ रही है। नीचे यहाँ पर जड़ है, जड़ें हैं, जड़ों में क्या है, जल और खनिज मिलता है। जड़ों को जल और खनिज जो है पौधे को जड़ों के द्वारा मिलता है। और फिर उसके बाद है पत्ती जो है वो हरे रंग की क्यों होती है, क्योंकि उसमें क्लोरोफिल होता है। तो क्लोरोफिल की के साथ कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और सनलाइट यानी कि सौर ऊर्जा की उपस्थिति में जो प्रक्रिया भोजन बनाने, पौधों के भोजन बनाने में काम आती है उसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। बेटा जल एवं खनिज वाहिकाओं द्वारा पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं। तो जल और खनिज है कहाँ? वो मिट्टी में है और जड़ें उसको अवशोषित करती हैं और फिर वाहिकाओं के द्वारा पतली पतली ट्यूब जैसी होती हैं पेड़ के अंदर, जिनके द्वारा वो विभिन्न भागों में जो जो पौधे के विभिन्न भाग हैं या पत्तियां हैं वहाँ तक वो खनिज लवण और पानी जल पहुंचाया जाता है। तो जो नली के समान पादप में फैली होती है, मैंने जैसे आपको अभी बताया कि सारे नली के समान फैली हुई हैं और पूरे पौधे को जो जल और खनिज है उसी के माध्यम से प्राप्त होता है। अब पत्तियां द्वारा सौर ऊर्जा, देखो बेटा पत्तियां क्या है, वो सौर ऊर्जा को संग्रहित कर करती हैं। संग्रहित करना मतलब ग्रहण करके उसको स्टोर कर लेना, तथा पादप में खाद्य रूप में संचित हो जाती हैं। और साथ साथ खाद्य रूप जो हमारे पौधों में खाने लायक जो चीज़ें हैं वो खाद्य रूप में पत्तियां अपने अपने पास, पेड़ पौधे अपने पास वो ऊर्जा संग्रहित कर लेते हैं। अतः सूर्य सभी जीवित जीवों के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। तो बेटा सभी जीवों को जो ऊर्जा मिल रही है, देखिए सूर्य से मिली पौधों को और पौधों से मिली जीवों को, तो जीवों को भी असल में कहाँ से मिली? तो चरम जो हमारा स्रोत है, जो अंतिम स्रोत है, वो सूर्य की ऊर्जा द्वारा ही हम सबको मिल रही है, हम ये कह सकते हैं ऊर्जा। अब देखिए प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं? तो यहाँ देखिए हमारा जो पहला, आपका पहला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं? तो वह प्रक्रिया जिसमें क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो प्रक्रिया भोजन के जो पौधे के लिए भोजन बनाने के लिए, भोजन बनाने का कार्य करती है, उसे क्या कहते हैं? उसमें भोजन बनाया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर आपका उत्तर है, यह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पादप, यह प्रक्रिया जिसके द्वारा पादप क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में, बेटा सूर्य का प्रकाश उस टाइम पे उपस्थित है और कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, जल चाहिए, इसलिए वहाँ पर देखिए अंडरलाइन पहले से करके भी दिया हुआ है कि कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए जो कि रंध्र के माध्यम से, स्टोमेटा के माध्यम से हवा से आ जाता है और जल भोजन तैयार करते हैं इन तीनों की सहायता से, तो उसे कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। तो देखिए रंध्र किसे कहते हैं? जो छोटे छोटे छिद्र पौधे की पत्ती के सतह पर मौजूद हैं उसे स्टोमेटा कहते हैं, जिसके द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो पत्तियों की सतह से अंदर जाती है। तो बेटा अगला है सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है, कैसे स्पष्ट करें? तो अभी हमने जो पढ़ा कि क्या है, पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है। पत्तियों ने क्या किया, कहाँ से लाई वो ऊर्जा? वो सूरज की जो ऊर्जा थी, सूर्य के प्रकाश में जो हीट थी, सूर्य के प्रकाश में जो ऊर्जा थी, वो ऊर्जा को उन्होंने क्या किया, संग्रहित, इकट्ठा किया, उसको रासायनिक रूप में बदल दिया, भोजन के रूप में अपने पास इकट्ठा किया और वो रासायनिक रूप जब पादपों, पादप ने खाद्य रूप में संचित कर लिया, उसमें खाद्य रूप में संचित हो गया उस पौधे में वो, उसके बाद अतः सूर्य सभी, अब वो जब कुछ जीवों ने, मनुष्य ने, जानवरों ने जब उस पादप को खाया तो वो खाद्य रूप जो है, वो जो energy है, असल में वो कहाँ से आई थी? सूर्य के प्रकाश से आई थी। अतः सूर्य सभी जीवित जीवों के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। तो आप देखिए इसका है पत्तियाँ पादप के खाद्य, तो यहाँ पे देखिए पादप के खाद्य फैक्ट्रियाँ होती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए पत्तियाँ पादप के खाद्य फैक्ट्रियाँ होती हैं। अब देखिए आपका ये उत्तर यहाँ पर लिखे हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और ध्यान से एक बार समझ लीजिए।
पहला है प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं? तो प्रकाश संश्लेषण वह प्रक्रिया है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पादप क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में, बेटा क्लोरोफिल की सहायता चाहिए, सूर्य का प्रकाश उपस्थित होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड और जल से भोजन तैयार करते हैं और उसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण। अब देखिए दूसरा है स्टोमेटा यानी कि रंध्र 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 किसे कहते हैं? तो पत्तियों की सतह पर बेटा जो छोटे छोटे छेद होते हैं जिससे कार्बन डाइऑक्साइड उसके अंदर जाती है, उसे क्या कहते हैं? उन छिद्रों को, उन छोटे छोटे छिद्रों को बोला जाता है रंध्र। अब देखिए नेक्स्ट है सूर्य के प्रकाश, सूर्य का की ऊर्जा, सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है कैसे? तो देखिए बेटा ऊपर मैंने आपको बताया जो यहाँ पर वर्कशीट में लैंग्वेज लिखी है और ये मैंने अब आपको सिंपल वे में जो आप इजीली याद कर सकें उस तरह से आपको वर्कशीट में तो आंसर दिखाई दिया। अभी दोबारा भी मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन यहाँ पर आप एक बार समझ लीजिए ताकि आपको आसानी से, आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं। सूर्य के, देखिए सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है सूर्य की प्रकाश ऊर्जा पादपों द्वारा भोजन बनाने पर रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है। बेटा जब पौधों ने खाना बना लिया सूर्य का प्रकाश का इस्तेमाल करके, तो वो क्या हो गया, वो रसायन बन गए, अलग अलग तरह के रसायन बन गए हमारे शरीर में। उसके बाद अब वो क्या है, अलग अलग तरह के जो रसायन है पौधों में, पौधे में। अब पौधे में तो जो फूड जो उसने खाने के रूप में जो संग्रहित किया फल में, सब्जी में, हमने जब उसे खाया या हमने उस पौधे को ही, जैसे अगर पालक खाई तो पालक और धनिया, इसमें तो पूरा पौधा ही लिया जाता है, तो वो रासायनिक ऊर्जा जो खाद्य पदार्थ के रूप में उस पौधे में है, वो रासायनिक ऊर्जा वो पौधा आगे जीव जो उसको खाते हैं, उस पौधे को खाते हैं, उस पौधे के अलग अलग विभिन्न हिस्सों को इस्तेमाल करते हैं, तो वो जो ऊर्जा है वो रासायनिक ऊर्जा मनुष्यों को मिलती है। वो जो खाना था बेटा, जो खाने से ऊर्जा मिली, कुछ तो उस जो पादप है, जो पौधा है, उसके अपनी गतिविधियों को पूरा करने के लिए इस्तेमाल हो जाती है, लेकिन कुछ जो energy है वो बचती है, जो उसके अंदर स्टोर हो जाती है। अब वो स्टोर energy जब उसको कोई खाता है, उस पौधे के को कोई पौधे से संबंधित कोई खाना खाता है, या पौधा, जैसे पौधे से संबंधित कैसे कह सकते हो, जैसे धनिया ही, पूरा धनिया ही लिया आपने तो धनिया की टहनी है, धनिया के पत्ते हैं, तो उसके अंदर वो रासायनिक ऊर्जा है। या पौधे के फल सब्जी हमने वो खाए तो उसके माध्यम से भी हमें वो रासायनिक ऊर्जा मिलती है। और इससे ही पता चलता है कि जो असली स्रोत है जो आ, वो है सूर्य का प्रकाश। तो सूर्य का प्रकाश यानी सूर्य ऊर्जा ही सभी को ऊर्जा दे रही है।
तो यहाँ देखिए बेटा, उसी को समझाया गया है कि जब वो रासायनिक ऊर्जा में बदल जाता है तो मनुष्य अथवा जानवर द्वारा पादपों के सेवन से रासायनिक ऊर्जा का उपयोग, प्रयोग भोजन के रूप में किया जाता है। जो मनुष्य हैं या जानवर हैं, वो जब पौधे को, पौधे के विभिन्न भागों को या पौधे का सेवन करते हैं, जैसे पालक है पत, पालक के पत्ते हैं या मेथी है, इस तरह से धनिया है, तो इनको आप पूरा पूरा ही बेटा इस्तेमाल करते हो। तो वो जब पूरा पूरा इस्तेमाल किया जाता है तो उसके पूरी ही जो स्ट्रक्चर में अलग अलग जगह पर जो energy अंदर है, वो energy एक्चुअल कहाँ से आई, कहाँ से इकट्ठी होनी शुरू हुई, तो वो रूप है energy का सूर्य के सूर्य की ऊर्जा का। तो जीव उस ऊर्जा का इस्तेमाल करता है अपने शारीरिक गतिविधियों को पूरा करने और जीवित रहने के लिए। तो इसलिए सूर्य की ऊर्जा जो है वो ही चरम ऊर्जा है। तो पत्तियाँ पादप की खाद्य फैक्ट्रियाँ होती हैं, ऊपर मैंने आपको दिखा भी दिया था। तो यहाँ पर पत्तियाँ पादप की क्या है, खुद फूड फैक्ट्री। और जो ये सूर्य के प्रकाश वाला उत्तर है बेटा, अगर आप चाहें तो सूर्य के प्रकाश वाला उत्तर आप सिर्फ यहाँ से यहाँ भी लिख सकते हैं, अगर आपको सिंपल लैंग्वेज नहीं, शॉर्ट में। तो पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है। तो पत्तियाँ क्या करते हैं, उसे इकट्ठा करते हैं सौर ऊर्जा को, तथा पादप में खाद्य रूप से, पादप में क्या है, उस पौधे में खाद्य के रूप में संचित हो जाती हैं। अतः सूर्य सभी जीवित जीवों के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। तो सभी जीव जो हैं, सभी जो जीव हैं, उन सब के लिए जो ऊर्जा का स्रोत है वो सूरज ही है। अब देखिए, आपने ये सारा photosynthesis से संबंधित पढ़ा। इसके बाद आपका है कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार। तो कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए, सुरक्षित रहने के लिए हमें मास्क ज़रूर पहनना है, हमें शारीरिक दूर, दूरी का ध्यान रखना है जो छः फीट या दो गज़ होनी चाहिए कम से कम। और उसके साथ साथ बेटा बार बार अपने हाथ साबुन और पानी से धोने हैं। और जितना हम अलर्ट रहेंगे, हम सबको अवेयर रखेंगे, उतना ही हम कोविड नाइन्टीन को फैलाने से बच बच सकते हैं। और जितना हम अपने लिए रिस्पॉन्सिबल बनेंगे तभी हम वो चेंज ला पाएंगे। तो बेटा आप क्या करेंगे, आ, आपको जो पाठ पढ़ाया गया है, जो पाठ का ये भाग पढ़ाया गया, आपको अपने पाठ्य पुस्तक से भी ज़रूर पढ़ना है और साइड बाय साइड जो प्रश्न उत्तर है उन्हें भी पढ़कर ज़रूर करना है। तो इसी तरह बेटा keep learning, enjoy learning and stay connected. Thank you.